अनुपमायादव की गायकी को भोजपुरी इंडस्ट्री में कौन पसंद नहीं करता। जी हाँ, फिर वो चाहे खेसारी लाल यादव के फैंस हो, अरविंद अकेला कल्लू के फैंस हो या फिर पावर स्टार पवन सिंह के फैंस हो, सभी इनकी गायकी को इसलिए पसंद करते हैं कि इनकी आवाज़ में एक गजब की मिठास है। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि क्यों बाकी स्टार्स के साथ तो काम करना चाहती हैं अनुपमायादव, लेकिन पवन सिंह के साथ वो कुछ ज़्यादा ही काम करना चाहती हैं। जी हाँ, ऐसा कहना है अनुपमायादव का कि पवन सिंह के साथ एक गजब की ट्यूनिंग बनती है। पवन सिंह के साथ गाते वक्त आपको बहुत ध्यान रखना पड़ता है और अदर स्टार के साथ भी रखना पड़ता है, लेकिन पवन सिंह के साथ एक्स्ट्रा, क्योंकि वो बड़ी ही बारीकी से गायकी को सुनते हैं और जो भी गायक उनके साथ गाता है उसमें नित सुधार होना लाजमी है, क्योंकि पवन सिंह एक एक नोट को पकड़कर आपको आपकी गलती बता देते हैं और बाकी स्टार्स बस आए और काम किए चल दिए। लेकिन पवन सिंह गाने को तो सुनते ही हैं, साथ ही साथ उसमें क्या खामियां हैं ये भी बताते हैं। हाल ही में एक चैनल को दिए इंटरव्यू में उन्होंने ये सब कुछ बयां किया। इसलिए पवन सिंह के साथ गाना गाना अपने आप में सुधार करने जैसा होता है और इस कौन सा ऐसा एक्टर या डायरेक्टर या फिर म्यूजिशियन नहीं होगा जो अपने में नित नया सुधार कर अपने आप को परिपक्व बनाने की कोशिश न करता हो। इसलिए अनुपमायादव को अच्छा लगता है पवन सिंह के साथ हमेशा से गायकी करना। और आप तो सभी जानते हैं अनुपमायादव वैसे सभी जानते थे गोलू राजा के साथ वो स्टेज पे परफॉर्म करती थी और उन्होंने गाने भी कई गाए थे, लेकिन पुदीना वाले सॉन्ग से अनुपमायादव को भोजपुरी में एक अलग ही मुकाम मिला। फिर आज यह पाँच के हो गया हो या फिर खेसारी लाल यादव के साथ रिलीज हुआ हाल ही में सैड सॉन्ग जो कि लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। तो क्या कहना चाहेंगे आप हमारे इस वीडियो के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।